दोस्तों आप सब का स्वागत है, दुनिया की नई खोज की बहुत सी जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए इस चानल को, क्लिक कर देना बैल पर नए खबरों के लिए, दोस्तों जैसे आप सब जानते है कि मध्या, प्रदेश कंधया के भक्तों की नगरी है, अब कितने स सालों बाद एक और भगवन की मूर्ती चर्चा का विशय बनी हुई है, जी हाँ, भुपाल की ईश्वर नगर में कृष्णा की मूर्ती सुर्ख्यों में है, भक्तों का कहना है कि उनके कृष्णा माखन खाते हैं, दूद भी लेते हैं, मूर्ती को घर ले जाने के लिए भक स्तव के घर के मंदिर में रखी जाती है, जो भक्त चाहता है कि मूर्ती उनके घर में लेकर जाए तो यह सब लखी ड्रॉ से ही निर्धारित होता है, उस भक्त को अपना नाम पता मोबाइल नम्बर परची में लिख कर डालना होता है, फिर जो होता है लखी उसे मिलता है का गोपाल जी को घर ले जाने का फिर कुछ समय के लिए वह मूर्ती उसी भक्त के घर में रखी जाती है, भक्तों का कहना है कि सुबह उठकर कानहा को पानी दूद देना होता है, उन्हें घुमाया जाता है, नहलाया भी जाता है, उनका अभिशिक भी होता है इसके, बाद उनका अश्रिंगार भी होता है, फिर उन्हें सिहासन पर भिठा आया जाता है, क्या इसके बारे में आपकी कोई टिपणी या राए है तो आडियो कॉमेंट पर क्लिक कर दीजिए